जिन भी बच्चों का सिलेक्शन हो गया उन सबसे रिक्वेस्ट है कि वो अब नेक्स्ट एग्जाम में सीट वेस्ट ना करें, क्योंकि इस बार वैकेंसी भी कम है और कहीं और एग्जाम में अगर उनका पहले भी हो गया था तो इस बार की डीवी भी स्किप कर दें, क्योंकि जो इस बार की वैकेंसी बचेंगी वो अगली बार में ऐड होके आ जाएंगी, क्योंकि एसएससी में वेटिंग लिस्ट नहीं है। आप समझिए, अब आपको पहले ही पता चल गया, इतनी पहले रिजल्ट दे दिया एसएससी ने कि मुझे नहीं लगता कि आपको प्री में भी बैठना चाहिए, बिल्कुल नहीं बैठना चाहिए। इतना फास्ट रिजल्ट आने का ये फायदा होना चाहिए। आप सबसे गुजारिश है, जितने भी ये फैन क्लब टेन क्लब वाले हैं, मेरी इस गुजारिश को जरूर अलग से कट करके डालें कि मैंने स्पेशली रिक्वेस्ट की है कि भाई अब सीट मत खराब करो। कुछ बोलेंगे कि मुझे लास्ट सीट मिली है मैं तो लूंगा, अरे जिनको अच्छी मिली है वो तो ना करें कम से कम। एक बच्चे को नौकरी नहीं मिल रही, एक बच्चा यहाँ दो दो तीन दिन नौकरी लेके बैठा है। हमारे टाइम पे तो ऐसे होता था, रिजल्ट ही इतनी लेट थे, पेपर मेंस होने के बाद 2013 में कैंसिल हो गया था। मेरी 2014 की ज्वाइनिंग 2016 में थी, 8 तारीख को ज्वाइनिंग थी और 2 को मेंस दे दिया था मैंने 2016 का। सोचो जब ज्वाइनिंग थी, भरोसा ही नहीं होता था कब कैंसिल हो जाएगा। बट अब तो सब कुछ क्लियर है, तो आप लोगों को नहीं देना चाहिए। हमें कोई गाइड करने वाला भी नहीं था।